Hello friends, welcome back my YouTube channel biology science. आज हम आप लोगों को gene vinimay अथवा क्रॉसिंग ओवर के बारे में बताएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो अंत तक ध्यान से देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि क्रॉसिंग ओवर क्या होता है। तो समजात गुणसूत्रों की प्रत्येक जोड़ी की नॉन-सिस्टर क्रोमेटिड्स के खंडों के मध्य होने वाले पारस्परिक आदान प्रदान की क्रिया को gene vinimay अथवा क्रॉसिंग ओवर कहते हैं। चलिए इस परिभाषा को चित्र के माध्यम से अच्छे से समझा देते हैं ताकि परिभाषा अच्छी तरह से आपकी समझ में आ जाए। देखिए ये चित्र अर्धसूत्री विभाजन अथवा मियोसिस प्रथम की पहली अवस्था प्रोफेज का है। तो मियोसिस फर्स्ट स्टेज में समजात गुणसूत्रों के क्रोमेटिड्स जो हैं कुछ स्थानों पर परस्पर चिपक जाते हैं, यानी ये देखिए कुछ स्थानों पर परस्पर चिपके हुए हैं, एक दूसरे से चिपके हुए हैं। यदि इस चित्र को बड़ा करके देखा जाए तो इस तरह से दिखता है। तो इसमें समजात गुणसूत्रों के क्रोमेटिड्स आपस में चिपक गए हैं। जिस स्थान पर ये चिपके हुए हैं इस स्थान को कायज्मा अथवा क्वाज्मेटा कहते हैं। इतना समझ में आ गया होगा आपको। अब इन क्वाज्मेटा पर क्रोमेटिड्स के टुकड़े टूट कर मिल जाते हैं, यानी आपस में टूट कर जाते हैं और मिल जाते हैं एक दूसरे से, यानी क्रोमेटिड्स के टुकड़ों का आदान प्रदान हो जाता है, या कहें तो जीन्स का आदान प्रदान हो जाता है। तो इस आदान प्रदान से गुणसूत्र की जीन संरचना में भिन्नता आ जाती है, यानी एक गुणसूत्र का कुछ हिस्सा दूसरे गुणसूत्र में जुड़ जाता है। इस प्रक्रिया को क्रॉसिंग ओवर कहा जाता है अथवा हिंदी में कहें तो gene vinimay कहते हैं। इसी प्रक्रिया को जीन आनुवांशिक लक्षणों के वाहक होते हैं। इस विनिमय के कारण माता-पिता के लक्षणों का संयोग और मिश्रण पीढ़ी दर पीढ़ी होता रहता है, इसीलिए विभिन्नताएं आ जाती हैं या इसीलिए वेरिएशंस आ जाते हैं। कुल मिलाकर देखा जाए तो इस परिभाषा का अर्थ हुआ कि अर्धसूत्री विभाजन प्रथम में समजात गुणसूत्रों का एक दूसरे में परस्पर चिपकना और जीन्स का आदान प्रदान होना ही क्रॉसिंग ओवर कहलाता है। जैसा कि आप चित्र में देख भी रहे हैं, एक गुणसूत्र का कुछ खंड दूसरे गुणसूत्रों से जुड़ता हुआ दिखाया गया है। इसी प्रक्रिया को क्रॉसिंग ओवर कहा जाता है अथवा gene vinimay कहा जाता है। चलिए अब क्रॉसिंग ओवर के प्रकार देख लेते हैं, यानी काइंड्स ऑफ क्रॉसिंग ओवर को समझ लेते हैं। तो गुणसूत्रों की लंबाई पर एक अथवा एक से अधिक क्वाज्मेटा भी बन सकते हैं, यानी गुणसूत्र कितने लंबे हैं इस आधार पर एक या एक से अधिक क्वाज्मेटा बन सकते हैं। क्वाज्मेटा की संख्या प्रायः गुणसूत्र की लंबाई पर निर्भर करती है, बताया ही आपको है। तो क्वैज्मेटा की संख्या के आधार पर क्रॉसिंग ओवर कई प्रकार के होते हैं, जैसे पहला एकल विनिमय या एकल क्रॉसिंग ओवर, दूसरा द्विविनिमय या दूसरा क्रॉसिंग ओवर हो गया, और बहुविनिमय जब कई सारे क्रॉसिंग ओवर हो जाते हैं। तो पहला है एकल विनिमय या एकल क्रॉसिंग ओवर यानी सिंगल क्रॉसिंग ओवर क्या होता है जान लेते हैं। जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं, जब गुणसूत्र की कुल लंबाई पर केवल एक क्वैज्मेटा बनता है तो इसे एकल क्रॉसिंग ओवर कहा जाता है या सिंगल क्रॉसिंग ओवर कहते हैं। इसका अर्थ यह है कि समजात गुणसूत्रों के क्रोमेटिड्स केवल एक स्थान पर टूटते हैं और पुनः जुड़ जाते हैं, यानी टूटने के बाद पुनः से फिर जुड़ जाते हैं, तो इसे ही एकल क्रॉसिंग ओवर या सिंगल क्रॉसिंग ओवर कहा जाता है। अब दूसरा है द्विविनिमय या डबल क्रॉसिंग ओवर क्या होता है। तो जैसा कि आप ये वाला चित्र देख रहे हैं, द्विविनिमय के अंतर्गत गुणसूत्र दो स्थानों पर टूटते हैं और फिर टूटने के बाद जुड़ जाते हैं। इस प्रक्रिया को द्विविनिमय या डबल क्रॉसिंग ओवर कहा जाता है। और फिर तीसरा है बहुविनिमय या मल्टीपल क्रॉसिंग ओवर। यदि गुणसूत्र की लंबाई पर दो से अधिक क्वैज्मेटा बने या कायज्मा बने तो इसे ही बहुविनिमय कहा जाता है। जैसा कि आपको चित्र में दिख भी रहा है, इस पे बहुत सारे क्वाइज्मेटा बन गए हैं या क्वाइज्मा बन गए हैं, तो इसे ही बहुविनिमय या मल्टीपल क्रॉसिंग ओवर कहा जाता है। तो इस प्रकार से क्रॉसिंग ओवर कुल मिलाकर के तीन प्रकार का बताया गया है, एकल विनिमय या एकल क्रॉसिंग ओवर यानी सिंगल क्रॉसिंग ओवर, और दूसरा है द्विविनिमय या डबल क्रॉसिंग ओवर, और तीसरा है बहुविनिमय या मल्टीपल क्रॉसिंग ओवर। तो प्रकार आपको अच्छी तरह से समझ में आ गए होंगे। चलिए अब क्रॉसिंग ओवर के उदाहरण अथवा एग्जाम्पल ऑफ क्रॉसिंग ओवर को समझ लेते हैं। तो उदाहरण में पहला है ड्रासोफिला में पुनर्योजन या रिकम्बाइनेशन इन ड्रोसोफिला। तो स्लेटी रंग तथा कम विकसित पंखों वाली कैपिटल बी और वी वी तथा काले रंग और लंबे पंखों वाली स्मॉल बी और कैपिटल वी वी ड्रासोफिला मक्खियों में क्रॉस या मैथुन होने पर एफ वन पीढ़ी की सभी संतति मक्खियां स्लेटी व लंबे पंखों वाली होती हैं, अर्थात कैपिटल बी स्मॉल बी और कैपिटल वी और स्मॉल we वाली होती हैं। तो कुल मिलाकर देखा जाए, जैसा कि आपको चित्र में दिख भी रहा है कि स्लेटी रंग और कम विकसित पंखों वाली का क्रॉस किससे कराया गया है, काले रंग और लंबे पंखों वाली ड्रासोफिला मक्खियों से क्रॉस कराया गया है। एक तरफ यानी एक मक्खी को लिया गया है जो स्लेटी रंग की है और कम विकसित पंख हैं, छोटे पंख हैं, जबकि दूसरी मक्खी ली गई है काले रंग की है, लंबे पंख हैं और दोनों के बीच में क्रॉस कराया गया है या मैथुन कराया गया है। तो मैथुन कराने पर या क्रॉस कराने पर एफ वन पीढ़ी की सभी संतति मक्खियां जो हुई हैं वो स्लेटी शरीर और लंबे पंखों वाली हुई हैं, यानी जो प्रथम पीढ़ी उत्पन्न हुई इन दोनों से क्रॉस कराने पर तो उनका शरीर कैसा था? स्लेटी रंग का था और लंबे पंखों वाली थी, जिसे दर्शाया गया है फैक्टर बी यानी capital B small B capital B और स्मॉल बी से। तो एफ वन पीढ़ी की मादा मक्खियों को काले शरीर व अविकसित पंखों वाली समयुग्मजी अप्रभावी नर मक्खियों से क्रॉस या संकरण या टेस्ट क्रॉस कराने पर कुछ अनुपात इस तरह से प्राप्त होते हैं। यानी अब एफ वन पीढ़ी में फिर से क्या कराया गया है कि काले शरीर व अविकसित पंखों वाली समयुग्मजी अप्रभावी नर मक्खियों से क्रॉस कराया गया। क्रॉस कराने पर देखिए चार प्रकार की मक्खियां उत्पन्न हुई हैं। पहली है स्लेटी रंग तथा अविकसित पंखों वाली, जो इकतालीस दशमलव पाँच प्रतिशत उत्पन्न हुई हैं। दूसरी है काले रंग तथा लंबे पंखों वाली, जो इकतालीस दशमलव पाँच प्रतिशत उत्पन्न हुई हैं। तो ये नॉन क्रॉस ओवर से उत्पन्न हुई हैं, यानी तिरासी परसेंट जो दोनों को जोड़ा जाएगा तो तिरासी परसेंट नॉन क्रॉस ओवर से उत्पन्न हुई हैं। अब तीसरी है काले रंग तथा अविकसित पंखों वाली, ये आठ दशमलव पाँच प्रतिशत उत्पन्न हुई हैं। ऐसे ही स्लेटी रंग तथा लंबे पंखों वाली आठ दशमलव पाँच प्रतिशत हैं। अब इन दोनों जोड़ करके सत्रह प्रतिशत हो जाएगा, तो ये क्रॉस ओवर से उत्पन्न हुई हैं। कुल मिलाकर के चार प्रकार की हुई, स्लेटी रंग तथा अविकसित पंखों वाली, काले रंग तथा लंबे पंखों वाली, ये दोनों नॉन क्रॉस से तिरासी परसेंट, और काले रंग तथा अविकसित पंखों वाली तथा स्लेटी रंग और लंबे पंखों वाली सत्रह प्रतिशत यानी कि क्रॉस ओवर से उत्पन्न हुई हैं। तो इस प्रयोग से स्पष्ट होता है कि लगभग सत्रह प्रतिशत युग्मकों तथा मक्खियों में गुणसूत्रों का विनिमय होता है, यानी लगभग में सत्रह प्रतिशत युग्मक और मक्खियों में गुणसूत्रों का क्रॉसिंग ओवर हो जाता है। चलिए अब दूसरे उदाहरण मक्का में पुनः संयोजन या रिकम्बिनेशन इन मेज के बारे में जान लेते हैं। तो जब रंगीन तथा पूरी तरह भरे हुए बीजों वाले मक्का के पौधों तथा रंगहीन और संकुचित बीजों वाले पौधों में संकरण कराया गया, यानी पहला पौधा कैसा लिया गया है, रंगीन और पूरी तरह से भरे हुए बीज वाला, और दूसरा पौधा कैसा लिया गया है, रंगहीन और संकुचित बीज वाला। इन दोनों के बीच में संकरण कराया गया, तो दोनों के बीच में संकरण कराने पर एफ वन पीढ़ी में केवल रंगहीन तथा भरे हुए बीज वाले पौधे बनते हैं, यानी प्रथम पीढ़ी में केवल रंगहीन और भरे हुए बीज वाले पौधे उत्पन्न होते हैं। इस पीढ़ी के मादा संकर पौधों को जब रंगहीन तथा संकुचित बीज वाले पौधों से परागकणों से निषेचित किया जाता है, कहने का मतलब है जो एफ वन पीढ़ी हुई, एफ वन पीढ़ी के मादा संकर पौधों को अब क्या किया गया है कि रंगहीन और संकुचित बीज वाले पौधों से परागकणों के माध्यम से निषेचित किया गया। तो निषेचित करने पर चार प्रकार के पौधे प्राप्त होते हैं। पहला रंगहीन तथा भरे हुए बीजों वाला पौधा, दूसरा रंगहीन तथा संकुचित बीजों वाला पौधा, ये दोनों मिलाकर के छियानबे दशमलव चार प्रतिशत प्राप्त हुए। अब आगे है रंगहीन तथा संकुचित पौधा और चौथा है रंगहीन तथा भरे हुए बीज, ये तीन दशमलव छः प्रतिशत। तो इस प्रयोग से स्पष्ट हुआ कि पैतृक संयोग छियानबे दशमलव चार प्रतिशत बने तथा अपैतृक संयोग केवल तीन दशमलव छः प्रतिशत ही बने। ये नए अपैतृक संयोग इसलिए संभव हुए क्योंकि कुछ युग्मकों में इन गुणों के जीन्स एक दूसरे से अलग हो गए थे, इसीलिए ये पूर्ण संलग्नता प्रदर्शित करते हैं। चलिए अब क्रॉसिंग ओवर का महत्व समझ लेते हैं, अर्थात Significance of crossing over के बारे में जान लेते हैं। तो पहला महत्व है इसकी आवृत्ति से गुणसूत्र में जीन की स्थिति निर्धारित की जाती है, यानी इसकी फ्रिक्वेंसी से क्रोमोसोम में जीन्स की स्थिति को निर्धारित किया जाता है। फिर अगला है ये जीन के रेखीय स्थिति में होने का प्रमाण है, यानी लाइनर पोजीशन में होने का प्रमाण होता है जीन का। फिर अगला है यह संलग्नता समूह या लिंकेज ग्रुप्स तथा जीन की रेखीय स्थिति से जीन की प्रकृति तथा क्रियाविधि का पता लगाया जा सकता है क्रॉसिंग ओवर से। फिर अगला है अधिक क्रॉसिंग ओवर से अधिक विविधताएं मिल जाती हैं, यानी जितना अधिक क्रॉसिंग ओवर होगा उतनी ही वेरिएशंस होंगी, ये विकास में महत्वपूर्ण होती हैं। तो इस प्रकार से आज के वीडियो में मैंने क्रॉसिंग ओवर आपको अच्छी तरह से समझाया, आशा है आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।